नई नई खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और चैनल से अबडीट रहने के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूलें नवश्कार दर्शकों मैं अपके साथ सीमो पाध्धर अब देख रहें बलं हिंदुस्तान दिली अन्सीयर वालों को जल्धी नियू नर्डा के साथ ही हाइटेक टाउंशिप का तौफा भी मिलेगा हाइटेक टाउंशिप बसाने की तयारी शुरू हो चुकी है किसाना से जमीन खरिदने का काम लगभग पूरा हो गया है आने वाले दो से तीन महिनों में टाउंशिप का निर्मान कारे भी शुरू कर दिया जाएगा खास बात तो यह है किस टाउंशिप में 600 एकड का रेसिडेंशियल प्लान है तो 300 एकड में ग्रीन बेल्ट होगी टाउंशिप में मकान भी तीन कैटेगरी में बनाया जाएंगे आईए देखतें इसे जड़ी बुलने इस्तान के एक खास रिपोर्ट यमना एक्सप्रेस वे के पास सिकंदरबाद और दादरी के बीच टाउंशिप के लिए जमीन खरीदने का काम किया गया है यमना अथारिटी इस हाइटेक टाउंशिप को बसाने का काम कर रही है यह मुन अथोरटी से जुड़े अफसरों की माने तो हाइटेक टाउंशिप बसाने के लिए करीब 15-81 जमीन के इस्तमाल किया जाएगा इसमें से 35-40 फीसदी जमीन पर रेसिडेंशियल प्लान बनेगा 4-6 फीसदी पर कमर्शिल इस्तमाल के लिए होगा 4-6 फीसदी इंडस्ट्रियल के लिए 8-10 फीसदी पब्लिक यूटिलिटी के लिए 15-18 फीसदी पर ग्रीड बेल्ट तैयार की जाएगी वहीं 18-20 फीसदी पर रोड कंस्ट्रक्शन होगा और 3-5 फीसदी का इस्तमाल रिकर्मरेशन के लिए होगा तो यह थे बुलंद इंडस्तान के खास रिपोर्ट और भी असी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें बुलंद इंडस्तान